हेलो डियर स्टुडेंट्स हावा यू आल वेलकम बैक अठ्मी क्लास दे गनित विशे ना सबंदित सेशन वेच सारे आंदा स्वागत है अज असीं असाइन्मेंट नंबर 164 करनी है जिस दे तैत असी चैप्टर नंबर 9 जिसना नाम है वीच गनितिक व्यांजक अते तत्समक means algebraic expressions and identities ठीक है इस चैप्टर करन जा रहे हैं और इस चैप्टर दे वेच जो first assignment है वो किड़ी terms दे ना related है किड़ी terms ने पहली पहली दा नाम ही terms है ठीक है दूसरी है factors ते तीसरी है coefficients ठीक है मतलब एदे वेच असी पढ़ांगे पद गुननखंड अते गुनाक बारे ठीक है पद मीन्स terms गुननखंड मीन्स factors ते गुनाक मीन्स coefficient है सारे बच्चे ने note कर लेना है ओके बच्चो ते सब तो पहले आसी पढ़ांगे वियंजक बारे वियंजक बेसीकली किया कि किसे वी चल अते अचल संख्यामा नू मिला के की बनदा है वियंजक ठीक है यह ता मतलब कि वियंजक बारे असी गाल कर दे हैं इन्हों समझान लिए असी के एक्जाम्पल है ने मनलो मनलो साथे को एक्जाम्पल है 2x-6 2x-6 ओके बच्चो एरे विच बच्चे दो टाम्स ने किडिया किडिया एक है 2x ते दूसरी है 6 ठीक है इना दोना नों मिला के मतलब विच प्ल की हुंदिया वियंजक एक्सप्रेशंस मतलब एक्सप्रेशंस जड़े ने ओ बन दे हन ओके बच्चो ते एरे विच जो फर्स्ट टाम है इन्हों असी कमागे इस थे पहला पद ठीक है ते दूसरा दूसरी टाम है इन्हों बच्चे लिखांगे दूजा पद ठीक है मतलब फर्स्ट टाम और सेकिंड टर्म ठीक है तो यह दो टाम्स आगी है दोना टाम नों मिलके की बने आए थे वियंजक और पहली टाम जड़ी है ओ किया इत्थे टू एक्स ते दूसरी टाम की है गिया शेक्स ठीक है ते शेक्स बच्चे इत्थे है इस संख्यान वसी की कमागे इस बच्चे अचल संख्या ठीक है अचल दा मतलब हुंदा है जेडी के कॉंस्टेंट वैल्यों हुंदी जेडी की हुंदी ह्नी है को एगर तो आब कोई भी टीचर जा कोई वी इन्सान कहनदा है के सिक्स लिखो तूसी इस तरह निखूंगे ठीक है तो अड़े दमाग वी है कि इसरे टाम दे वेच टू और एक्स दी की है गुणा ठीक है जेरे वेच टू अगें एक अचल संख्या है ठीक है ते आ जो एक्स है एक्स किया इते चल चल मीन्स वेरियेबल की है वेरियेबल ठीक है वेरियेबल मतलब वेरियेबल इते की होएगा जेरी वैलियों सी find करनी है, ओ, x भी हो सकता, ओ, y भी हो सकता, z भी हो सकता, a भी हो सकता, मतलब a to z, कोई भी, अगर letter, math दे वेच, किसे भी expression भी चांदा है, तो तुसी उसनों की कहना है, ओकी है, चल, चल means variable, तो dear students, होना सी, पद गुनन खंड, अगर ते गुनाक बारे समझांगे, means, terms, factors, and coefficients, terms, factors, and coefficients, इन्हों समझांड लिया सी, के example ले लेने, इथे example साड़े को ला है, 5y प्लस 4, 5y प्लस 4, ठीक है, अगेन एदे वेच, दो terms आगी है, दो पद आगा, किड़े किड़े, 5y ते दूसरा है, 4, ठीक है, तो इन्हां दोना तो मिलके, एक ही बने आगा है, वियन जग, इन्हों की आखांगे, वियन जग आखांगे, मतलब expression आखांगे, ठीक है, ते एदे विच इड़े फर्स्ट टाम है, एदे विच की है, दोना दी multiplication, केदी केदी, 5 दी, y दे नार, 5 दी, इत्थे, y नार की है, multiplication, इस सारे बच्चे ने याद रखना, कि अगर कोई भी value, जिदा मालो, असी 2x लिख देता है, एदा मालो, 2x ना multiplication है, इतनी जिए असी 3y लिख देता है, इस सारे बच्चे ने याद रखना है, बड़ी confusion होंदी है, बच्चे नू, ऊके बच्चो, तो उस तो बाद, एदे विच जो second डाम है, ओ है 4, ठीक है, एक ही होगी फिर इते, अचल संख्या, ठीक है, एक ही है, अचल, और एक ही है, एदे विच य जो है, एक ही है, चल संख्या, मतलब वेरियेबल, और second डेड़ा, एदे वाइदे नाल की होया, multiple factor है, ठीक है, किया है दे विच, multiple factor, मतलब 5 ते वाई जड़ा है, उना दोना दा की है, गुणन फाल है, ठीक है, 5 दी वाई दे नाल की है, गुणा, ठीक है, इस सारे बच्चा ने याद रखना है, ठीक है बच्चो, second expression बच्चे किया है, 7x minus 7x, second expression बच्चे किया है, 7xy minus 5x, minus 5x, ओके बच्चो, तो एरे बच्च, दो टर्म्स आगी हैं, केडियां, केडियां, 7xy ते दूसरी टर्म है, केडियां, 5x, एरे बच्च, जो 7xy है, एना मतलब एक ही है, 7x अते y दा गुणान फाल, ठीक है, मेंसर उना इना तिनना टर्म्स दे किया, प्रडाक्ट है गिने, ओके बच्चो, तो बच्चो, हुन तक तुसरी देखो, टर्म्स मतलब पद बारे भी जान गया, के कोई भी वियंज़का, ओदे बच्च, देखो, एरे बच्च, दो दो पद सिगे, ते 5Y, ते 4, इदी यह दे बच्च, 7XY, ते 5X, ठीक है, बच्चो, इते 7XY, जो पद है, ओकी 7X ते Y दी किया, देखिया, गुनन फाल लेगे ने, ठीक है, मतलब इना तिनना दे, परड़क्ट, ओकी, बच्चो, नेक्स्ट टाउ में दे बेच कहागी है, ओकी है, गुनाक, गुनाक मीन्स, कॉफिशेंट, कॉफिशेंट बेसिकली की हुँदा, सब तो बल्ला दे यसी बच्चे, इत्थे करांगे, नुमेरिकल कॉफिशेंट, ठीक है, जा सिंप्ली कॉफिशेंट, कॉफिशेंट दी गाल करांगे, मतलब संख्यात्मक गुनाक, जा फिर गुनाक, ठीक है, ते गुनाक बेसिकली की हुँदा, कि किसे भी पद दे संख्यात्मक गुनान खांडनुवसी की कामागे होदा, संख्यात्मक गुनाक खांगे, ठीक है, जिद्धा, देखो, 7XY दे विच, जो संख्यात्मक गुनाक है, ओकी है, 7, ओकी है गया, 7 हा, ठीक है, इतनी बच्चे 5x विच्च संख्यात में गुणा किड़ा है किड़ा है 5 ठीक है बच्चो समाझागी गल अच्छा इन्हों एक वार फिर ऐसी कर लेने है तांके तो आड़े दमाग विच कोई डाउट ना रवे मान लो साड़े को एक्जांपल है 2xy plus 3y एक यह एक वियंजक है ठीक है एक एक एकस्प्रेशन है गाया मेंस वियंजक है और इस वियंजक दे विच दो टांस ने दो पद हैगे ने पहला पद गेड़ा है इसे लिख लो एदे विच पहला पद तुसी की लिखूंगे ठीक है, ओकी होगा 2xy, ते दूसरा पधे देबेच की है है, ओकी है 3y, ओके बच्चो, ठीक है, ते पहले पधे बेच मतला 2xy देबेच, 2xy देबेच संख्यात्मक गुनाक, संख्यात्मक गुनाक जड़ाए ओकिड़ा है ओकी होएगा टू ठीक है numerical coefficient एड़ा है ओकी होएगा टू होएगा ओके बच्चे ओ ते इदने बच्चे 3y दे विच संख्यात में गुणा किड़ा होएगा ठीक है एक ही होएगा 3 ओके सो याद रखियो तो next बच्चे होना सी करना है next term खी है समान अते अस्मान बद ठीक है समान अते अस्मान पद means मुझ्स लाइक एंड अंलाइक टर्म्स ठीक है लाइक एंड अन्लाइक टर्म्स एरे विचे बच्चे बहुत कन्फ्यूजन हों दी बच्चे अनों बहुत ज्यादा तो इन्हों त्यार ना समझियो किस तरह देखो अगर मैं इते एक्जाम्पल लिखा मानलो पहला सी सिंपल एक्जाम्पल लेकर सामय दिया ट्री एक्स टैद समानधा मतलता या घ्रीक है तो एले विचे इसमानगेवाइगा अस्मानधा मतलब हुन्दा या अनलाइक जड़े इक्को जए नहीं है ठीक है तो एलेवि़स्टै चूटती समझन नियों दी और गरको फूर्फ कोशिश करो find out कर रहां दी कोशिश करो देखो यह नहीं देखना के numerical coefficient गेड़ा है ठीक है असी देखना वेरियेबल की देखना है असी देखांगे चल ठीक है असी चल संख्या देखनी है होने देवेच देखो इथे 2x है 2x देवेच भी x आ और 3x देवेच भी x आ रहा है मतलब यह नहीं देख चल किया समान है ठीक है जेना देख चल जो है समान हुंदेया उना नहीं आसी करनेया लाइक टर्म्स की आख देया है लाइक टर्म्स ओके बच्चो मतलब के इको जहे के जदों पदा दे बीच गनितिक गुन खांड एको जहे होन ता ओ पद समान पद खौन देहन ठीक है वेन दी एलज़ेब्रिक factors of the terms are same then these are known as like terms अगर इस तरह नहीं है तो उना नहीं है तो उना नहीं है तो टर्म्स रड़िया है लाइक टर्म्स नहीं है मतलब ओ की होन गया है unlike terms उना नहीं है की आख खांगे unlike terms ठीक है बिच्चो तो एदा मतलब एदे वेच 2x 2x अते minus 5y ए दुनों की होई है फिर अस्मान ठीक है अस्मान पद हो गया है ठीक है मतलब unlike terms हो गया है ओके बच्चो ठीक है एक यह unlike terms फाइन ते इस तो बार बच्चे होना सी अगले topic वाल बात दें अगला topic है बहुत बदा दियाँ किस्माँ ठीक है मतलब types of polynomial ठीक है polynomial ठीक एरे वेच बूँर पहलना थी पढ़ांगे इक पदी इक पदी मतलब monomial ठीक है monomial मतलब एक दा मतलब देखो एक पदी दा मतलब होणा जेरे विच सिरफ एक ही पद होवे मतलब एक कोई टाम होवे ठीक है उन्हों असी कमागे उस expression असी कमागे ठीक मागे manomial मतलब एक पदी कहांदा है ठीक है example देखो example करी है 7xy ठीक एदे minus 5m 3z square 4 एक ही है एक टाम ही है ठीक है पूरा expression ही है ठीक है मतलब असी के लिए 7 असी के लिए 7xy यह सारा एक कोई expression है ठीक है एदे minus 5m एक ही है एक कोई expression है तो एक ही हो गए एक पदी ठीक है एक ही है एक पदी मतलब manomial ठीक है mono दा मतलब single होदा यार क्यो सारे बच्चे English medium आडे mono means single ठीक है तो single term जानिके एक पदी संख्या रिडिया जा व्यंजक एक पदी व्यंजक किस तरा होँगे जे दे विच एक की term होवे ठीक है ते बाई दा मतलब होदा two होण ठीक है मतलब दो पदी केड़े होँगे फिर दो पदी ओ होए जे ना दे विच ही होएगा दो टाम्स ठीक है उन्सा तुसी सारे समय के उन्हें बाई दा मतलब केंदा two ठीक है two terms जादे विच होने like असी पहला वी example किती सी जादे ना six x plus seven y ठीक है तो एरे विच किया दो पद आ गई है six x ते seven y ते ने दो पद आ गई पहला पद ते दूसरा पद ठीक है तो एक ही आगए दो पदी वियन्जक ओके बच्चो ते next रहेगा तेन पदी वियन्जक तेन पदी वियन्जक दे विच किन्या टाम्स होन गया होने ठीक है तेन ठीक है बच्चो जिद्दा ऐसी example ले ले लेने या X plus Y plus Z ठीक है तो एक ही हो गया तिन पदी ठीक है तिन पदी मतलब ट्राइनोमियल ठीक है ट्राइ मींस तिन तिन ता मतलब भी तेन उन्दा अइंग्लिश विच ठीक है तो एक ही ही आगए तिन पदी वियन्जक ओके बच्चो ते जनल एक्सप्रेशन जीदे विच एक तो जादा ठरमजां श जानुल एक तो जादा पाूमियल ओनानूशी जन्नली की 干ो कान हिना पौलीनऊमियल मतलब के बहुपदी ठीक है फ्क है मतलब पौली पौली था मतलब मैंनी हुंदा ठीक है तो polynomial रड़े ने ओ किया गया फिर जिना विच बहुत बढ़ उन देने ठीक है बच्चो तो हुण ए लास विच विच वसी question करने लगे हैं तो question ने दे विच किया कि हेट लिखे हेट लिखे विच्चो हरे एक दे पदा आते गुणाक कानू पहचाईव x y z square minus 3xy ठीक है एक विच्च का मतलब एक की है गाया expression है ठीक है तो इस expression दे विच उनसी find की करना एक ही एक expression है तो expression दे विच उसी पद देखने पद किनने या देखो यदे केड़े एक एपद है एक एपद है क्योंकि इना दो ना दे विचकार एक ही या minus न निशान है ठीक है तो दो बदी एक ही हो गया विआजग तेरे विच गुणाक केड़े है पहले दा गुणाक 5 ते दूसरे दा गुणाक minus 3 ठीक है एरे विच किन्ने बाद है गया देखो 1, 2, 3 एक यह तिन पदी हो गई ठीक है 3 पदी वियंजक ठीक है मरलब trinomial हो गया तो एरे विच केड़े केड़े बाद आ गया पहला एक का दूसरा x आ ते तीसरा किया x square ते तिन्ना दे कोफिशेंट बच्चे 1 के की है मतलब trinna दे गुणाक जड़े 1 नहीं है x दे आड़ बाने लगा होया एक गुणा एक एक एकस नू कल्ले नू की गेंड़ना तुसी कल्ला x दा मतलब हुंदा 1 इंटू x एदी x square एदा मतलब की हैगा x इंटू x इंटू 1 तो 1 जड़ा या ओ एदा गुणाक हो गया सारे आंदा ठीक है एरे विच देखों तिक इने पद हैगे 1 2 ते 3 ठीक है इस question दे विच इस सामदे विच तेन पद हैगे ने और तिन ना पदा दा गुणाक होन पहले दा 4 दूसरे दा माइनस 4 ठीक है इंग्लिश मीडियां वाले बच्चा लिया कि find the for the expression find the terms and the coefficient second question एक खोर कर लेने चलो एक या हेठा लिखे बहु पदा नूँ एक पदी दो पदी तेन पदी रूप विच वर्गी कन करो तो एदा अंसर बच्चे हुन तुसी अराम ना कर सकते हैं पर student ही थे first expression है गा पहला expression है एक प्लस वाई ठीक है किन्ने पदा आ गया देविच दो पदी उस्तो बाद अगला है गला 1000 तो 1000 जड़ा है एक पदी देविच ए दो पदी हो गया ठीक है उस्तो बाद अगला 7 प्लस Y प्लस 5X ठीक है ए हो गया 3 पदी विच तेन टरम्स आ र तो एक 2 पदी हो गया ठीक इससे तरह बचे next है गा 5X माइनस 4Y प्लस 3XY ठीक है देखो एक दो तो तेन टरम्स है गया तेन पद है गया ए भी की हो गई तेन पदी संख्या ठीक है तो इन्हों असी केच लिखांगे तेन पदी देविच आ देखो इत्ते लिख्या हो या ते 24 A स्केर B देश मान किडा ठीक है एक कोशन बचे बड़ा इंटरस्टिंग कोशन है इन्हों तिया अनाड शमझो कोशन कीया इन्हों दुबारा लिख लो इत्ते कोशन सार्टिकुल है के 24 A स्केर B C देश मान किडा पद है ठीक है तो इते वीचे जड़े जड़े ऑप्शन होए ने ओप्शन बच्चे दित्ते ने देखो गुनन फाल दे रूप वेच ठीक है गुनन फाल दे रूप वेच यह इसे कंफ्यूज नहीं है ना तुसी की करना एक गुनन फाल जड़े नहीं कठे कर देना उप्शन है उदे वेच किया देखो थर्टीन इंटू एट 2 एटे गिंआ 2B एंटू C ठीक है नाल एवी है ठीक है असी ऐसे एनू ए यदे नाल के अटे गार्टा कर देना एगा एसके एर टे attracting बिंजinhos एडार नाल आ जो म्लेटे रूप ए डिये हो नाल सी ठीक है यह फैक्टर दिखो एवली टाम जो ए व territ बीकल रही है यह अर Caleb 08 देवेच A factor आ ठीक है आप डोनव में नाडे मात भी और थीमस हों साक्दे मांच भी यह और सभी माइनस भी सानवार लुराइक होगे है लाइक टारम सोगन तो एथाala cia मैं अंसर होगे है तो पहली do विच की हैगा 5X plus 6Y plus 9Z ठीक है तो एक किस तरह आदा बहुत है इरे विच देखो तेन टाम साइरा मलो यह तेन बदी व्यंजक हो गया ठीक है सिद्धा यांसर है एरे बारे जादा तुसी पढ़ी लिया ते हों तुसी अराम ना अंसर एड़ा है वदा दे सकते हैं कि इस ता अंसर आएगा तेन बदी ओके बच्चो तेन असमान बद हैगे ने तो इस का रगे एक ही है गया तेन बदी व्यंजक है गया है तो बच्चो एत वड़ा टॉपिक सिगा इसनू सारे ने कॉपी देओ पर लिख ले ना तेल देन स्टे स्टे अट होम स्टे सेव थैंक यू थ यूज बच्विक